हेलो गाइस, मुझसे एक गलती हो गई है, मतलब OVA के एपिसोड वन और टू का लास्ट का थोड़ा सा सही रह चुका है। वैसे ना मैं भूल कैसे गया हूँ मैं बता देता हूँ। मतलब एपिसोड के लास्ट में ना एक सॉन्ग बजता है, सॉन्ग बज रहा था, इसका मतलब मुझे लगा कि एपिसोड खत्म हो गया होगा, लेकिन उसका लास्ट का थोड़ा सा सीन रह चुका था, लगभग ना तीस सेकंड या फिर एक मिनट का सीन रह चुका था। और मैं उसी दो एपिसोड के लास्ट के सीन को एक्सप्लेन करने वाला हूँ। ठीक है, तो OVA के एपिसोड वन के लास्ट का सीन एक्सप्लेन करना शुरू करता हूँ। और उसे थंबनेल में मैंने ट्वेंटी फाइव लगाया है। OVA के एपिसोड वन में ना जहाँ पर मेल्डस ने उस बड़े से हॉर्नों को पूरी तरह से तबाह कर दिया था, उसके बाद से ना सीन चेंज होता है, जहाँ पर हमें एक चरवाहे को दिखाया जाता है जो भेड़ को चरा रहा था। तभी ना उसकी नज़र आसमान में जाती है जहाँ पर एक हाथ उड़ रहा था और उसे देखकर काफ़ी ज़्यादा डर जाता है और अपने घर में जाता है और कहता है कि डैड मैंने एक उड़ता हुआ हाथ देखा। वेल उसके डैड तो घर पे होते नहीं और पीछे से एक बंदा आता है और कहता है कि उसके बारे में मुझे पूरी जानकारी दो, और वो कोई और नहीं होता, ड्रेफ्यूज होता है। और ड्रेफ्यूज ना जिंदा कैसे हुआ या फिर ये ड्रेफ्यूज है ही नहीं, ये सब कुछ हमें आगे पता चलेगा। तो अब ठीक है, मैं OVA के एपिसोड टू के लास्ट का सीन एक्सप्लेन करता हूँ, जिसे मैंने थंबनेल में ट्वेंटी सिक्स लगाया है। बान और मेल्डस की खतरनाक फाइट होने के बाद ना वो सारे लोग चले जाते हैं। उसके बाद से सीन चेंज होता है और ड्रेफ्यूज ना उस बच्चे से पूछता है कि उसके बारे में मुझे सारी चीजें बताओ, और वो बच्चा ना डरते हुए बताता है कि वो लियोनस की तरफ से आया था, वो हाथ ना मुश्किल से उड़ रहा था, इसका मतलब वो जरूर जोहर वैली की तरफ गया होगा। तभी ना उस चरवाहे का डैड भी आ जाता है, मतलब उस छोटे से बच्चे का डैड भी आ जाता है और कहता है कि वहाँ पर अफवाह है कि वहाँ पर मॉन्स्टर रहते हैं। ड्रेफ्यूज कहता है कि तुम्हारा शुक्रिया, और उन दोनों का काम खत्म कर देता है और वहाँ से निकल जाता है। मुझे तो लग रहा है ड्रेफ्यूज है ही नहीं, क्योंकि ड्रेफ्यूज ऐसा था ही नहीं। यही लास्ट के सीन थे ना जिसे मैं भूल गया था। ठीक है, तो मैं एपिसोड थ्री एक्सप्लेन करना शुरू करता हूँ। एपिसोड के स्टार्टिंग में फेस्टिवल चल रहा होता है और वहाँ पर डियान और किंग एक साथ होते हैं और किंग सोचने लगता है कि डियान ने उसे ना कितने प्यार से कहा था कि क्या तुम मेरे साथ फेस्टिवल में चलोगे। डियान उसे चिल्लाती है और कहती है कि तुम क्या सोच रहे हो, तुम्हें फायरवर्क अच्छे से देखने चाहिए। वैसे भी हमें ना फायरवर्क देखने के लिए किंगडम की एक वीआईपी जगह मिली है। और वो उसे कहते हैं कि मुझे याद आया, बार में मुझे कैप्टन की मदद करनी होगी, इसलिए मुझे जाना होगा। किंग डियान से कहता है कि एक बार रुको, लेकिन वो तभी घबरा जाता है और कहता है कि ठीक है मैं भी वापस आऊंगा, मुझे भी जाना होगा। और उससे कहता है कि हम फिर मिलेंगे, बाय बाय। उसके जाने के बाद ना किंग का दिमाग खराब होने लगता है। सीन चेंज होता है जहाँ पर ना जोरों शोरों से बान ना ड्रिंक कर रहा था और वो हॉकवर ना ड्रिंक गिराते हुए कहता है कि तुम्हें भी पीनी चाहिए। हाँ सर कहता है कि मुझे और ड्रिंक चाहिए। वहाँ पर ना डियान आती है और उसे ड्रिंक देती है और कहती है कि एलिजाबेथ नहीं है इसलिए मैं मैं उसकी जगह पर काम कर रही हूँ। और बाहर के छत पे ना किंग होता है जो अपने डॉगी के साथ बात कर रहा था और अपने डॉगी से कहता है कि क्या, क्या तुम्हें पता है मैंने डियान के साथ शॉपिंग पे गया था, क्या तुम्हें पता है कि शॉपकीपर ने क्या कहा था, उसने कहा था कि हमें वो बेस्ट सर्विस देगा। किंग ने डॉगी को पकड़ते हुए कहता है कि तुम्हें क्या लगता है डियान मुझे, लेकिन वो तभी कहता है कि सचमुच मैं तो पागल हूँ, ऐसा नहीं हो सकता, ये तो नामुमकिन है। डीएन ना कैप्टन के पीछे पागलों की तरह पड़ी हुई है। वैसे भी कुछ दिन पहले ना डीएन ने मुझे फेस्टिवल में इन्वाइट किया था। हॉकना उस डॉगी के ऊपर आ जाता है और कहता है कि तुम सारी चीजें मुझे बता रहे हो क्या। फिर किंग उसे कहता है कि कुछ चीजें ऐसी होती है जो बिना बताई अच्छी लगती है। हॉक को ना डॉगी मुंह के अंदर ले लेता है और किंग उसे कहता है कि अगर तुमने इसे खाया ना तो तुम्हारा पेट खराब हो जाएगा। और बानी उसे नीचे से चिल्लाते हुए कहता है कि नीचे आओ चलो पीते हैं। फिर हमें नेक्स्ट डे का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर हाउसर उठता है उसके पास ना डियान आकर कहती है कि गुड मॉर्निंग। हाउसर उससे पूछता है कि तुम कहाँ पर जा रही हो और डियान कहती है कि लगता है कि मुझे एक गोलियाँ लेनी चाहिए, ये मुझे मर्लिन ने दिया है, इसे खाने से ना मैं छोटे साइज में रहती हूँ, अगर मैं अपने रियल साइज में रही ना तो लोग मुझसे डरेंगे। दूसरी तरफ ना हॉक सो रहा होता है और वो नींद में होता है और कहता है कि वहीं पर रुक जाओ बच्चे, मैं तुम्हें खा जाऊंगा। और वो लुढ़कते हुए जाता है और एक जार से टकराता है और वो जार ना किंग के ऊपर जाता है जिससे ना वो उठ जाता है। वहाँ पर ना बान और मेल्डस भी टल्ली होकर सो रहे होते हैं और एलिजाबेथ आकर कहते हैं कि गुड मॉर्निंग किंग। किंग कहता है कि क्या तुम ये सफाई कर रही हो, मुझे विश्वास नहीं होता कैप्टन ने एक राजकुमारी से काम करवा रहा है। एलिजाबेथ कहती है कि मेल्डस के लिए मैं यही कर सकती हूँ, जब तक कि मेल्डस को कोई परेशानी नहीं होती मुझे भी नहीं होगी। किंग कहता है कि तुम कितने ज़्यादा लकी हो। एलिजाबेथ कहती है कि तुमने क्या कहा, लेकिन किंग कहता है कि कुछ भी नहीं। और वो कैप्टन से कहता है कि तुमने सुना एलिजाबेथ ने क्या कहा, वो तुम्हारे लिए कितना कुछ करती है, तुम्हें भी इसके लिए कुछ करना चाहिए। मेल्यूडस ना अपनी जगह पर नहीं होता और वो एलिजाबेथ के पीछे आ जाता है और उसके संतरे दबाने लगता है और कहता है कि मैं एलिजाबेथ का हमेशा से शुक्रगुजार हूँ। मेल्यूडस ना किंग से कहता है कि तुम्हें तो डियान का शुक्रिया अदा करना चाहिए, रात को तुम पूरी तरह से टल्ली हो गए थे तो तुम्हें डियान ने संभाला था। किंग उससे कहता है कि क्या तुम सच कह रहे हो और डियान गई कहाँ, और वो हर जगह पर ना डियान को ढूंढने लगता है चिल्ला चिल्ला कर। और हाउसर का कहता है कि चिल्लाना बंद करो, डियान आज सुबह ना कहीं पर चली गई है। किंग उससे कहता है कि मैं डियान को ढूंढने जा रहा हूँ। हाउसर उससे कहता है कि शायद ना डियान अकेली रहना चाहती है क्योंकि ना किंगडम की लास्ट फाइट में डियान के साथ ना इंसानों ने अच्छा बर्ताव नहीं किया। मुझे नहीं पता कि मैं डियान को कैसे समझाऊँ, लेकिन ना किंग डरावने लुक में कहता है कि तुम्हें समझाने की कोई जरूरत नहीं है, मैं उसे समझा दूंगा। और वो किंग वहां से चले जाता है। हाउसर उसे रोकने के चक्कर में बान के ऊपर गिर जाता है। किंग ना डियान को हर जगह पर ढूंढता है और वो सोचने लगता है कि शायद ना डियान इंसानों से तंग आकर यहाँ से चली गई होगी। ये सारी बातें सोच के ना किंग काफी ज्यादा डर जाता है। तभी उसे डियान मिल जाती है जो कुछ काम करने वाले बंदों से ना बात कर रही होती है और वो बंदे कहते हैं कि तुम्हारी मदद के लिए शुक्रिया, तुम काफी ज्यादा ताकतवर हो। डियान कहते कि यहाँ के रहने वाले लोगों को ना मैंने परेशान किया है। फिर वो बंदा पूछता है कि तुमने ऐसा कैसे किया और डियान ना अपने बाल पकड़ती है और सारे बंदों को पता चलता है कि यही है Seven Deadly sins की एक मेंबर। ये तो सरपर सिन ऑफ एनवी डियान है, लेकिन तुम यहाँ पर क्या कर रही हो। और उन लोगों की बातों को ना किंग सुन रहा था। डियान कहते कि आप लोग ना मुझसे नफरत करते हैं, मुझे पता है, लेकिन मैं आप लोगों से माफी मांगना चाहती हूँ। लेकिन वो बंदा कहता है कि माफी तो हमें मांगनी चाहिए थी, हमें लगता था कि पहले Seven Deadly sins हमारे दुश्मन है, लेकिन हम गलत थे। डियान उस बंदे से हथौड़ा देते हुए कहते कि यहाँ पर ना रात होने से पहले काम को खत्म कर देना चाहिए। और वो बंदा अपने साथियों से कहता है कि चलो काम पे लगते हैं, लेकिन एक बंदा कहता है कि हमें भूख लगी है, चलो खाना खाने चलते हैं। वो बंदा ना डियान से कहता है कि क्या तुम हमारे साथ खाना खाना चलोगी, और डियान भी मान जाती है। उसके बाद ना डियान खुशी खुशी जाने लगती है। उसके पास किंग आकर कहते हैं कि तुमने तो अच्छा काम किया। डियान किंग से कहते कि क्या तुम हमें देख रहे थे, अगर तुम मेरी मदद करते ना तो अच्छा होता। लेकिन किंग कहते कि अगर मैं तुम्हारे साथ होता ना तो मैं उन लोगों को कभी भी माफ नहीं करता, तुम पहले की तरह बहुत ज़्यादा दयालु हो। डियान ना किंग से कहते कि पहले की तरह का क्या मतलब है, और किंग काफी ज़्यादा घबरा जाता है और कहता है कि 200 साल पहले हुआ था ना, मैंने उसको नहीं गिना, मैं तो 15 साल पहले की बात कर रहा हूँ। डियान कहते कि 200 साल पहले, लेकिन किंग कहता है कि ये तो अजीब है, हम तो 15 साल पहले मिले थे। डियान एक शॉप पर जाती है और कहती है कि ये तो कितने ज़्यादा सुंदर है, और किंग उससे कहता है कि खरीद लो, लेकिन डियान कहती है कि बस मैं देख रही थी, क्या तुम्हें भूख लगी है, और किंग कहता है कि लगी तो है। डियान ना किंग का हाथ पकड़ते हैं और एक शॉप पे जाते हैं जहाँ पर वो खाना खरीदते हैं। दोनों ही खाना खाना शुरू कर देते हैं और डियान को इतना पसंद आता है कि वो किंग का झूठा खाना खा लेती है। खाने के बाद ना किंग को वो अपना खाना ऑफर करती है और किंग काफी ज़्यादा शर्माने लगता है, तभी ना किंग की नज़र दूसरी तरफ जाती है जहाँ पर हाउसर पी रहा था। किंग ने जल्दी से डियान का खाना खाता है और जल्दी से उसे वहाँ से ले जाता है। उसके बाद ना डियान उससे पूछते है कि तुम्हें क्या हुआ, और किंग कहता है कि मुझे लगा कि हमें दौड़ना चाहिए। डियान कहते हैं कि चलो खेलते हैं, जब तक कि हम बाहर में नहीं पहुंच जाते चलो खेलते हैं। मैं हमेशा से ना पूरी सिटी में खेलना चाहती थी, अब जबकि मैं छोटे साइज की हूँ मैं खेल सकती हूँ। किंग कहता है कि चलो खेलते हैं। डियान उससे कहती है कि तुम्हें मुझे पकड़ना होगा, अगर तुमने मुझे पकड़ लिया ना तो मैं तुम्हारी कोई एक बात को मानूंगी। किंग कहते कि क्या सच में, चलो ठीक है। तभी उसे याद आता है कि 200 साल पहले ना डियान को उसी ने कहा था कि अगर तुमने मुझे पकड़ लिया ना तो मैं तुम्हारी किसी एक विश को पूरी करूंगा। और डियान भागने लगती है। किंग कहता है कि ये गलत है और वो भी इसके पीछे जाने लगता है। डियन ना घरों के ऊपर से भागने लगती है। किंग उसको पकड़ने की कोशिश करता है लेकिन ना डियन उसके हाथ में नहीं आती। डियन उससे कहती है कि मैं तो डर गई, अगर तुम चाहते हो कि मैं तुम्हारे लिए कुछ करूँ तो तुम्हें मुझे पकड़ना होगा। डियन ना इतने प्यार से कहते हैं कि किंग भी शर्मा जाता है और डियन भागने लगती है और किंग उसके पीछे होता है और उन दोनों की पकड़म पकड़ाई ना काफी देर तक चलती है। और किंग सोचता है कि डियन मेरे लिए क्या कर सकती है, क्या वो मेरे साथ डेट पे आएगी और मेरे साथ सोएगी और मेरे साथ नहाएगी। ये सब कुछ सोच के ना किंग काफी ज्यादा शर्माने लगता है, लेकिन ना डियन उसकी आंखों से उजल हो जाती है और किंग के सारे सपने चकनाचूर हो जाते हैं। तभी किंग की नजर ना एक जगह पर जाती है जहाँ पर ना दो कपल की शादी हो रही होती है और शादी करवाने वाला बंदा कहता है कि क्या तुम एक दूसरे से वादा करते हो कि एक साथ रहोगे, फलाना ढिमकाना सब कुछ। और उस शादी में डियन भी होती है और डियन के पास किंग आ जाता है। डियन ना किंग से कहती है कि तुम्हारे सर पे फूल है, क्या तुम्हें पता है कि इंसान शादी क्यों करते हैं? क्योंकि उनकी ज़िंदगी कम होती है और वो बच्चे पैदा करते हैं और अपनी जनरेशन आगे बढ़ाते हैं। लेकिन हमारे लिए इसका कोई मतलब नहीं है क्योंकि हमारी ज़िंदगी बहुत ज़्यादा होती है, मुझे जलन हो रही है। और किंग उससे कहता है कि मैंने तुम्हें पहले भी बताया था, क्या तुम्हें याद है? तभी ना वहाँ पर बहुत बड़ा ब्लास्ट होता है। वहाँ पर से ना बहुत बड़ा डीमन निकलता है और उस लड़की के हस्बैंड को पकड़ लेता है। किंग डियन से कहता है कि तुम यहीं पर रुको, मैं वहाँ पर जा रहा हूँ। लेकिन डियन कहती है कि मैं भी तुम्हारे साथ चलूंगी। और वो मॉन्स्टर ना उस बंदे को खाने ही वाला होता है, लेकिन डियन उसे जोरदार किक मारती है। किंग ने उस बंदे को बचा लेता है और डियन किंग से कहती है कि अगर इस डीमन को हराना है ना तो उसके अंदर के होली नाइट को मारना होगा। किंग कहता है कि मैं इस डीमन को खत्म कर दूंगा, लेकिन ना वो डीमन भी उस पर अटैक करने लगता है और किंग उसे डॉज करने लगता है और डियन उसके अटैक को पकड़ लेती है। डियन ना डीमन पे जोरदार अटैक करती है और किंग उसे कहता है कि माफ करना डियन मुझे, लेकिन वो डीमन डियन को पकड़ लेता है और किंग कहता है कि मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं और उस पर अटैक करने के लिए बढ़ता है, लेकिन वो डीमन दोबारा से उस पर अटैक करने के लिए तैयार हो जाता है। डियन उस डीमन से कहती है कि मैं तुम्हें किंग को नहीं मारने दूंगी। डियन ना अपनी पावर का यूज करने लगती है और किंग भी उस पर अटैक करता है, जिससे उन दोनों की टेक्निक का कंबाइन हो जाती है, क्रॉस शूटिंग, और उसके अंदर का डीमन आर्ट खत्म हो जाता है और वो डीमन पूरी तरह से तबाह हो जाता है और डियन को ना किंग पकड़ लेता है। डियन उससे कहते है कि तुमने मुझे पकड़ लिया, जैसा कि मैंने कहा था मैं तुम्हारी एक बात को मानूंगी। और किंग उससे कहता है कि क्या तुम्हें हमारी पिछली बातें याद है? लेकिन ना डियन उसकी बातों पर ध्यान नहीं देती और उसे एक प्यार सी किस देती है और किंग ना पूरी तरह से शर्मा जाता है। डियन उसे कहते है कि चलो घर चलते हैं, लेकिन ना तभी किंग के ऊपर एक ईंट गिरती है जिससे ना किंग बेहोश हो जाता है। जब किंग को होश आता है ना तो डियन की गोद में होता है और जल्दी से उठ जाता है और डियन उसे कहती है कि लगता है कि अब तुम ठीक हो। किंग ने डियन से कहता है कि मैं चाहता हूँ कि वैसे मुझे याद था और डियन उसे कहती है कि ये तुम भूल गए। तभी ना किंग चिल्लाना शुरू कर देता है और कहता है कि ये मुझे गुस्सा दिला रहा है, लगता है कि मैं पागल हो जाऊंगा। सीन चेंज होता है जहाँ पर ना उड़ता हुआ हाथ ना जोहर वैली की तरफ जाता है गिरते पड़ते, और वहाँ पर जाके ना अपने मुंह के अंदर से इंटरनल डार्कनेस कैफीन निकलता है। और यही वो चीज़ है जिससे ना डीमन क्लैन को आज़ाद किया जा सकता है, उस पर ना गॉडेस से प्रेरित इंसान का खून डालकर। और वो हाथ ना किसी और का नहीं हेंड्रिक्सन का होता है और हेंड्रिक्सन काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर होता है और उसको बहुत ज़्यादा चोटें लगी होती है। हेंड्रिक्सन अपने आंखें धीरे धीरे बंद करने लगता है, तभी उसे आवाज़ आती है क्या तुम्हें नहीं लगता कि तुम जल्दी मर रहे हो? हेंड्रिक्सन कहते हैं क्या तुम ड्रेफ्यूस हो? और हेंड्रिक्सन के सामने ना ड्रेफ्यूस होता है और ड्रेफ्यूस कहता है कि क्या तुम रो रहे हो? और हेंड्रिक्सन रोते हुए कहते हैं कि मैंने बहुत से गलत काम किए हैं जिसके लिए मुझे माफ़ नहीं किया जा, जा सकता और उनमें से तुम भी हो, क्या तुम मुझे मारने नहीं वाले? मैं बहुत ज़्यादा थक गया हूँ और मेरा सर हिल भी नहीं सकता। ड्रेफ्यूस ना उसके पास आता है और उसे अपना खून पिलाता है और कहता है कि मेरे प्यारे दोस्त खड़े हो जाओ। और ड्रेफ्यूस के खून पिलाने के बाद ना हेंड्रिक्सन की बॉडी रिकवर करने लगती है और ड्रेफ्यूस के सर पे ना वही निशान था। और इसके साथ ये वाला एपिसोड खत्म होता है।